सास बनी डंडे वाली भूत शिखा की नई नई शादी हुई थी उसका माईका और ससुराल दोनों कानपूर में ही थे इसलिए उससे मिलने उसके भाई अक्सर आते जाते रहते थे ये बात शिखा की सास मीना को बलकुल पसंद नहीं थी ममी जी आज राहूल भाई आ रहे हैं कौन तेरे चाचा का लड़का जी ममी जी अरे पर वो तो दिल्ली में रहता है ना हाँ ममी जी उन्हें कर सुब़ दिल्ली के लिए निकलना है तो वो आज मुझ से मिलते हुए कर सुब़ यही से निकल जाएंगी हमने तो धरम शाला खोल रखी है ना कुछ कहा क्या ममी जी मैंने कहा हाँ आने दे तेरे भाईया को जम कर खातिरदारी करेंगे अब तो कुछ करना ही पड़ेगा इससे पहले कि मेरा घर धरम शाला बन जाए यह कैसी बाते कर रही हो मिना सची तो कह रही हूँ अभी इसकी शादी को साल भर भी नही हुआ और आए दिन इसके घर वाले आधमकते हैं अरे तो क्या हुआ वो इसी शहर में रहते हैं तो हाल चाल लेने आ जाते हैं इस बार मैं उनका हाल और चाल दोनों ही बिगार दूंगी अब बहुत हो गया जी अरे यह कैसी बाते कर रही हो ए बगवान बस आप तो देखते जाए शाम को रहु लाता है नमस्ते आंटी कैसे आप लोग हम लोग तो ठीक है तुम कैसे हो बेटा है मैं भी अच्छा ही हूँ आंटी बस आज रात के बाद नहीं रहोगे चलिए बहिया मैं आपको हमारा घर दिखाती हूँ रात में खाने के जीबल पर शिका रोहित कहीं दिखाई नहीं दे रहा जी बेया वो आफिस की काम से बाहर गये हैं कर शाम तक आएंगे अच्छा अच्छा बेटा क्या तुम भूत प्रेत में मानते हो नए नए आंटी जी पर अचानक आपको ये खयाल कहा से आ गया पता नहीं क्यों कभी कभी मुझे लगता है जैसे रा तुम लोग घबराना जाओ इसलिए मैंने आज तक इस बारे में कुछ नहीं कहा ये आपका वहम होगा आंटी जी ऐसा कुछ नहीं होता हो सकता है चलो अब मेरा सोने का टाइम हो गया है तो चलती हूँ मैं शिखा बेटा राहूल के सोने की व्यवस्ता वहीं दिवान पर कर देना जी पापाजी अब चलिए भी अच्छा तो बैठक में सोने वाले हैं सहबजादे क्या बड़ बड़ा रही हो कुछ नहीं आप सो जाईए मीना और महेश के सोने के बाद शिखा और राहूल आपस में बात कर रहे होते हैं तभी डॉर बेल बचती है हरे आप सुप्रा स्काम जल्दी घतम हो गया तो मैं आज ही चलाया यह तो बात अच्छा किया देखे राहूल बइया भी आए हो आप दोनों का मिलना भी हो जाएगा कैसे हो रोएट मैं तो ठीक हूँ भईया शिखा मैं भी आज यहीं सो जाता हूँ राहुल भईया से बाच्चित भी हो जाएगी अच्छ अच्छ ठीक है मीना आधी रात को उठती है कंबल मुँ से पैर तक ओड के डंडा लेके बैठक में आती है और देखती है दिवान पर चादर ओडे कोई लेटा हुआ है देखो तो गैसे मजे से सो रहा है बेहन के ससुराल में मीना ताबर तोब चार पाच डंडे मार देती है अरे मर गया अरे बचाओ बचाओ कौन है मीना जल्दी से अपने कमरे में भाग जाती है ये भगवान ये मैंने क्या किया ये रोहित कहां से आ गया लगता ही ये नाला एक राहुल महमानों वाले कमरे में सो गया होगा और तो इसकी खैर नहीं उधर बैटक में अरे क्या हुआ रोहित मैं बातरूम में था तुम्हारे चिलनाने की आवाज सुनी पता है भईया मैं सो रहा था अचानक से कोई आकर मुझे डंडे मारने लगा ये क्या कह रहे हो लगता है तुम भी आउंटी की तरफ भूत प्रेत में मानते हो नहीं नहीं भईया सच में कोई आया था मैं तो जा रहा हूँ महमानों वाले कमरे में सोने के लिए इस समय अपने रूम में जाऊंगा तो शिखा की निन्द खराब हो जाएगी ठीक है भाई जाओ तुम जहां तुम्हारा भूत डंडा लेके ना आ सके थोड़ी दिर बाद मीना कंबल ओड के डंडा लेकर महमानों वाले कमरे में पहुँच जाती है वो बिस्तर पर सोये रोहित को फिर डंडों से मानने लगती है अरे मर गया अरे मर गया तु भूत प्रेत में नहीं मानता ना ये ले अब डंडे खा है ये तो मा की आवाज है रोहित कंबल खीच देता है बेटा तू अरे ये क्या कर रही हो मा मार मार के मेरा भरता बना दिया आपने माफ कर दे मेरे लाल मैंने तो तुझे ही मार मार के लाल कर दिया मैं तो उस राहुल के बच्चे को सबक सिखाना चाहती थी राहुल था या को हाँ बेटा मुझे लगा अगर उसे डंडे मारूंगी तो शिखा के माए के वाले यहां आना छोड़ देंगे हे भगवान मा ये घर शिखा का भी है उसके घर वाले जब चाहे आ सकते है हाँ बेटा आज मुझे भगवान का इशारा समझ में आ गया मैं कितना गलत करने चली थी और अपने ही बेटे को जोट पहँचा दी अब चिपचाप जाके सोजाओ मा और किसी को कुछ बताने की जुरुत भी नहीं है